यूपी पंचाय चुनाव के रुजहान और नतीजे सत्ताधारीदल बीजेपी के लिए तगड़ा जटका साबित हो रहे हैं। पुर्वान्च लावद और मध्य यूपी में सपा का दबदबा देखने को मिल रहा है। यहां तक की प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के संसद्य शेत्र, वारानसी और आयुध्या में भी बीजेपी को शिकस धेलनी पड़ रही है। वहीं पश्मी यूपी में भी बीजेपी अपनी जमीन खोती नजरा रही है। अजित सिंग की पार्टी आरेलडी ने जाटो के बीच यहां अपनी पैट बना ली है। अगर यही ट्रेंड जारी रहा तो बीजेपी के लिए पंचायच चुनाव के नतीजे खत्रे की घंटी है। राज्य में अगले साल विधानसवा चनाव भी होने हैं। यूपी के मुख्यमंत्री योगे अधितनाथ के गड़ गोरखपुर की 68 में से 5 सीटों के नतीजा आए हैं। इसमें 3 पर सपा और 2 पर अन्य जीते हैं। संथकबीर नगर की 30 सीटों में से 11 पर सपा, निरदल्य ने 10, BSP ने 4 सीटों पर जबकि BJP मातर 4 सीट ही जीत दर्ज कर पाई है। वारणसी की 40 सीटों में से सपा ने 14 सीटे जीत ली हैं। बीजेपी महज 8 सीटों पर और बीएसपी ने 5 सीटे यहां पर वारांटसी में जीती है, अपना दल को 3 सीटे मिली है जबकि आम आदमी पार्टी और सुहिल देव भारतिय समाज पार्टी को एक-एक सीट मिली है, जबकि निर्दल यह 3 उमीदवार विजयी रहे, आजमगड क 84 सीटों में से 45 पर समाजवादी पार्टी ने कबजा कर लिया है, जबकि बीजेपी महज 15 सीटे ही जीत पाई है, वहीं बोजन समाजपार्टी 15 सीट ही जीत पाई है, अन्य आठ उमिदवार विजयी रहे हैं, जबकि कॉंग्रिस को सिर्फ एक सीट मिली है, आवध लखनव और आयुद्या में भी सपा की बड़ी जीत हुई है, लखनव में तो बीजेपी के बड़े बड़े दिगजनेता हार गए, लखनव जिला पंचायत की 25 सीटों में से बीजेपी को 3 सीटी मिली है, जबकि समाजवादी पार्टी को 10 सीटे हासिल हुई है, बसपा को यहां 4 सी सीटों में से 24 पर सपा, 2 पर बीजेपी, 5 पर बीएसपी और 5 पर आन्य उमीदवार जीते हैं, राइबरेली के 51 सीटों में से 27 पर निर्दलिय, सपा 9, बीजेपी 8 और कॉंग्रेस महज 7 सीटी जीत पाई है, पर्षिम यूपी में अजित सिंग के आरेलडी ने पैट 10 पर सपा, 2 पर बीजेपी और 3 पर बीयजेपी और थीन पर बीजेपी के उमीदवार विजई रहे हैं, मेरट की 33 म becomes 16 सीटों के नतीज़े घोशित हुए हैं, 8 पर सपा, अरेलडी, 5 पर बीजेपी और 3 पर बीजेपी जीती है, वहीं सार 하나पूर की 49 सीटों में से 17 सीटों मे नतीज़ घोशेत हुए हैं, यहां पर 4 पर BJP, 26 पर सपा, 4 पर BSP और 15 पर अन्य उम्मीदवार जीते हैं वहीं मुरादाबाद की 49 में से 20 सीटों के नतीज़ घोशेत हो चुके हैं जिसमें 15 पर समाजवादी पार्टी ने जीत दर्ज की है, BJP को सरफ 2 सीटे मिली हैं और अन्य के खाते में गई हैं 3 सीटे मध्य यूपी, टावा, मैनपुरी और कनोज में समाजवादी पार्टी का जलवा कायम है यहां 9 की 27 दिला पंचाय सीटों पर 10 पर समाजवादी पार्टी ने कबजा कर लिया है जबकि BJP को 9 सीटे मिली है और BSP 4 सीटों पर आगे है कानपुर देहाद की 32 सीटों में से 15 पर S.P., 2 पर BJP, 5 पर BSP और 10 पर अन्य आगे है कनोज की 24 सीटों पर उज़ान आगे हैं तो वहाँ पर 14 सीटों पर समाजवादी पार्टी बढ़त बनाए हुए है निर्दलिये 9 मिद्वार आगे हैं, 5 पर BJP आगे है, अभी आधिकारिक पुष्टी ओनाला की वाकी है वहीं मैनपुरी के अगर बात करें तो 28 सीटों पर उज़ान है 15 पर समाजवादी पार्टी आगे है, BJP आठ और अन्य जो हैं वो 5 सीटों पर आगे है बुंदेल खंड में BJP और समाजवादी पार्टी के बीच कड़ी टकर है ललितपुर की 21 दिला पंचायत सीटों में से BJP 6 पर, सपा, BSP 3 और निर्दलिये 7 पर आगे हैं जहासी की 24 सीटों में से 10 पर BJP, 7 पर सपा, 3 पर BSP, 1 पर कॉंग्रेस और 3 पर अन्य आगे हैं महोबा की 14 सीटों में से 4 पर समाजवादी पार्टी आगे है, 3 पर BJP, 4 पर अन्य आगे हैं वहीं चित्रकूट की 17 सीटों में से 4 पर समाजवादी पार्टी, 4 पर ही BSP और 4 पर BJP बड़त बनाये हुए हैं जबकि अन्य जो हैं वो 6 सीटों पर आगे हैं तो ये आभी तक के जो रुजहान है वहाँ पर आ रहे हैं लेकिन ये बताता है कि प्रवांचल आवद में समाजवादी पार्टी और वेस्ट यूपी में आरल्डी ने बीजेपी की टेंशन को बढ़ा दिया है बीरो रिपोर्ट दे न्यूस बीक